अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो फाइनली यहाँ पे SKUAST Kashmir की तरफ से सेकंड राउंड काउंसलिंग पीसीबी के जो कैंडिडेट्स हैं उसके हवाले से यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रहा है। फाइनली आपकी जो सेकंड राउंड काउंसलिंग है SKUAST Kashmir की, उसकी यहाँ पे नोटिफिकेशन आ चुकी है। इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे, कब से आपकी काउंसलिंग है, कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल है, क्या प्रोसेस है, क्या फ़ी है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करूँगा, क्योंकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो SKUAST Kashmir ने अपनी वेबसाइट पर अवेलेबल की है। तो इस वीडियो में मैं आपको सारा कुछ डिटेल में समझाऊंगा। वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते और देख लेते हैं यहाँ पे SKUAST Kashmir पीसीबी की कैंडिडेट्स की सेकंड राउंड काउंसलिंग के बारे में क्या कुछ अपडेट है। तो यहाँ पे हम SKUAST Kashmir की वेबसाइट पे आ चुके हैं, इसको हम थोड़ा सा नीचे लेके यहाँ पे चलेंगे। इसमें यहाँ पे अगर आप देख लोगे एडमिशन वाले सेक्शन में second round second round second round of online document verification counselling for provisional selection और admission to various under graduate programs except BTech agriculture engineering. यहाँ पे आप देख सकते हैं व्यू डॉक्यूमेंट पे करके आप नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने नोट्स ऑलरेडी डाउनलोड करके रखी है, स्क्रीन पे आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन दिख रही होगी। इसको मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे जूम करके दिखा देता हूँ ताकि आपको स्क्रीन पे अच्छी तरह से ये विजिबल हो जाए। तो यहाँ पे देख लीजिए आप स्क्रीन पे जो आपकी सेकंड राउंड काउंसलिंग की नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे आ चुकी है। तो दूसरा राउंड जो आपका होगा वो यहाँ पे आपका जिस तरह से ऑनलाइन पहला राउंड हुआ उसी तरह से दूसरा राउंड भी यहाँ पे ऑनलाइन ही आपका होगा। इसमें इन्होंने सबसे पहले लिखा है कि कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल है। इसमें सबसे पहले वो कैंडिडेट एलिजिबल है जिस कैंडिडेट को पहले राउंड में जिसने पार्टिसिपेट किया है, उसके साथ साथ उस कैंडिडेट ने वहाँ पे अपनी जो वो मतलब सीट को कंफर्म किया, एडमिशन किया। अब अगर वो सीट को अपग्रेड करना चाहता है वो कैंडिडेट एलिजिबल है। और उसके साथ साथ वो कैंडिडेट जिस कैंडिडेट ने जो है वो फिफ्टी या फिफ्टी के अबो मार्क्स एंट्रेंस में लिए हैं और उसके साथ साथ पहले राउंड काउंसलिंग में उसने पार्टिसिपेट नहीं किया था, वो कैंडिडेट भी यहाँ पे एलिजिबल है। यानी कि ओवरऑल वही कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं जिनके फिफ्टी या फिफ्टी के अबो मार्क्स हैं वही एलिजिबल हैं, जिनके फिफ्टी के बिलो मार्क्स हैं वो कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल नहीं रहेंगे। और उसके साथ साथ आपको सिक्स हंड्रेड आपको यहाँ पे नॉन रिफंडेबल काउंसलिंग की फ़ी भी पे करनी पड़ेगी। उसके साथ साथ candidate who have already participated in the first round of counselling and document verification and paid Rs six hundred जो उन्होंने फ़ी भी पे करी है, उन कैंडिडेट्स को दोबारा से जो है वो 600 फ़ी पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जिन कैंडिडेट्स ने पहले राउंड में पार्टिसिपेट किया लेकिन किसी भी रीज़न की वजह से उनको पहले राउंड में जब वो कोई भी सीट नहीं मिली, वो कैंडिडेट भी यहाँ पे जो वो दूसरा राउंड में एलिजिबल हैं। और उसके साथ साथ दूसरा राउंड जो आपका होगा वो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन तारीख से यहाँ पे आपका स्टार्ट हो जाएगा दूसरा राउंड। इसकी यहाँ पे इन्होंने पूरा जो कैलेंडर है वो भी यहाँ पे निकाला है। सेकंड पेज पर अगर आप यहाँ पे देख लोगे, इसमें थोड़ा सा मैं यहाँ पे आपको स्क्रीन पर फिट करके दिखा दूँ ताकि आपको अच्छी तरह से ये विजिबल हो जाए। तो देखिए जिन कैंडिडेट्स को जो है वो पहले राउंड में जिन कैंडिडेट्स ने पार्टिसिपेट किया था उसके बाद उन कैंडिडेट्स को सीट वगैरह नहीं मिली, उन कैंडिडेट्स को क्या काम कर लेना, ट्वेंटी नाइन से यहाँ पे अपनी जो है वो लिंक आपकी काउंसलिंग की एक्टिवेट हो जाएगी। और दो तारीख यहाँ पे लास्ट डेट रहेगी, कल दस बजे से लेके दो तारीख को यहाँ पे शाम के पाँच बजे तक आपको अपने डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने हैं और उसके साथ साथ आपको सिक्स हंड्रेड काउंसलिंग की फ़ी भी पे करनी पड़ेगी। उसके साथ साथ जिन कैंडिडेट्स को पहले राउंड में सीट मिली है लेकिन उन्होंने जो है वो अपनी सीट को कंफर्म वगैरह किया, एडमिशन किया, अब वो अपग्रेड करना चाहते हैं अपनी सीट को, तो उन कैंडिडेट्स को यहाँ पे ट्वेंटी नाइन यानी कि कल से ही यहाँ पे प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी, लिंक एक्टिवेट हो जाएगी प्रेफरेंसेस की। और उसके साथ साथ दो तारीख आपको यहाँ पे लास्ट डेट रहने वाली है। उसके साथ साथ यहाँ पे आपकी जो सिलेक्शन लिस्ट होगी वो चार तारीख तारीख को यहाँ पे आपको आ जाएगी। और उसके साथ साथ जब आपकी सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगी उसके बाद आपको सीट बुकिंग के लिए दस हज़ार फ़ी पे करनी पड़ेगी। वो आपको यहाँ पे चार तारीख से लेकर छः तारीख तक यहाँ पे अपनी टेन थाउजेंड फ़ी पे करनी पड़ेगी सीट बुकिंग की। तो सीट बुकिंग जब आप कर लोगे तो आपकी सीट कंफर्म हो जाएगी। उसके बाद फिर आपको कॉलेज का जो फर्दर का एडमिशन प्रोसेस होगा उसके लिए जितनी भी फ़ी होगी वो आपको फिर बाद में पे करनी पड़ेगी, लेकिन उससे पहले आपको सीट बुक अपनी करनी पड़ेगी। शायद इसकी दो तीन दिन फिर डेट एक्सटेंड भी हो जाती है, तो उसका कोई मसला नहीं है। तो फिलहाल जो SKUAST Kashmir था उन्होंने यहाँ पे दूसरे राउंड काउंसलिंग की नोटिफिकेशन निकाली है। तो मैंने आपको सारा कुछ डिटेल में समझा दिया। इसमें आप इन शॉर्ट मान के चलिए जो कैंडिडेट पहले राउंड में एलिजिबल थे वही कैंडिडेट इन्होंने जब वो दूसरे राउंड में भी यहाँ पे एलिजिबल रखे। हम सोच रहे थे कि शायद फोर्टी तक कट ऑफ जाएगा, क्योंकि अगर पिछले सालों का आप देख लोगे, पिछले सालों में क्या होता है कि फिफ्टी मार्क्स वालों को पहले राउंड में बुलाया जाता था और फोर्टी मार्क्स तक जो वो दूसरे राउंड में यहाँ पे कट ऑफ हो जाता था और उसी तरह से फिर दस दस मार्क्स नीचे भी आ सकता था। तो लेकिन इस बार इन्होंने कुछ भी नहीं किया वैसा, इस बार इन्होंने जो वो जिनको पहले राउंड में बुलाया उन्हीं कैंडिडेट को दूसरे राउंड में भी इन्होंने यहाँ पे बुलाया। बहरहाल जो जो कैंडिडेट एलिजिबल हैं वो कल से यहाँ पे अपना काउंसलिंग का फॉर्म सबमिट कर सकते हैं और यहाँ पे चार तारीख का आपको जो लिस्ट होगी वो यहाँ पे आ जाएगी। फिर उसके बाद चार से छः तक आपको अपनी जो फ़ी होगी उसको पे करनी पड़ेगी। तो ये थी SKUAST Kashmir की तरफ से आपकी सेकंड राउंड काउंसलिंग की वेरिफिकेशन, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और काउंसलिंग की नोटिफिकेशन जो मैंने आपको इस वीडियो में डिस्कस की। कोई डाउट कोई कन्फ्यूजन होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।